नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 3 अगस्त सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण अधिक मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की द्वितीया है और आज का वार है गुरुवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो धनिष्ठा नक्षत्र सुबह नौ बज के छप्पन मिनट तक है, आगे शतभिषा नक्षत्र आ जाएगा। योग सौभाग्य है सुबह दस बज के सत्रह मिनट तक, आगे शोभन योग है। तो योग की दृष्टि से आज का ये दिन बहुत ही शुभ है, योग कारक है, पूरा पूरा इसका सदुपयोग कीजिए। करण गर है दोपहर बाद चार बज के अट्ठारह मिनट तक, आगे विष्टिकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के तैंतालीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के दस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर डेढ़ से तीन बजे के बीच रहेगा, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बजे से लेकर बारह बज के चौवन मिनट के बीच में है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह दस बज के बारह मिनट, ग्यारह बज के छह मिनट, फिर दोपहर बाद तीन बज के पैंतीस मिनट और चार बज के उनतीस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों दक्षिण दिशा में, तो पहली कोशिश तो यही रहेगी कि दक्षिण दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, दक्षिण की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा दही जीरा खाकर पांच कदम पीछे चलिए और अपने हृदय में भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें कि साथ चलिए। ऐसा करेंगे तो भगवान की कृपा से यात्रा बहुत अच्छी रहेगी, दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह ग्यारह बजे से लेकर दोपहर डेढ़ बजे तक और फिर शाम पांच बज के तीस मिनट से लेकर आठ बज के तीस मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ योग कारक है। अच्छे अच्छे एफर्ट्स इसी दौरान करेंगे तो सफलता के चांसेस आपको ज्यादा मिलेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों कुंभ है, यानी चंद्रमा कुंभ राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों की कोई पुरानी मनोकामना पूरी होने के रास्ते बनेंगे। वहीं वृष राशि वालों को मिलेगी ऑफिस में जबरदस्त एप्रिसिएशन और प्रमोशन के योग बनेंगे। मिथुन राशि वालों को भाग्य देगा नए अवसर जीवन में ऊंचाई प्राप्त करने के। और कर्क राशि वालों को स्वास्थ्य में समस्याओं के साथ साथ आज ध्यान रखना है कि कोई सींग वाले पशुओं से चोट न लग जाए। सिंह राशि वाले अविवाहितों को योग्य रिश्ते मिल सकते हैं और कन्या राशि वालों को पैसे के लेन देन में रखनी है सावधानी। इसकी वजह से कोई बड़ा विवाद आज संभव है तो किसी को उधार ना दें आज। और तुला राशि वालों को अपनी बुद्धि और निर्णय क्षमता से मिलेंगे आगे बढ़ने के नए अवसर।
वृश्चिक राशि वालों को अपमानजनक स्थिति का सामना करना पड़ सकता है, धैर्य बनाए रखें। धनु राशि वाले जो लोग लेखन अध्यापन से जुड़े हैं उनके लिए है शुभ दिन। और मकर राशि वाले अपने कुटुंब से प्राप्त करेंगे अच्छा समर्थन। कुंभ राशि वालों को आज ध्यान रखना है कि कोई उन्हें धोखा ना दे जाए। और मीन राशि वालों को किसी भी तरह की मेटल संबंधित चीजों से दूर रहना, यानी ऐसी चीजों की खरीद फरोख्त से आपको दूर रहना है। कोई व्यापारी भी है तो आज के दिन को अवॉइड करें। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, जिसके समुचित ज्ञान से आप अपने पूरे दिन को सूझबूझ से मैनेज कर पाएंगे और सही समय का सदुपयोग करके गलत समय यानी जो टालने योग्य समय हमने आपको बताया उसमें कोई बड़ा कदम उठाने से बच जाएंगे। दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर लाकर जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, कभी-कभी शास्त्र के अर्थ को ना समझकर हम भ्रम की स्थिति में आ जाते हैं। जैसे कि क्या गीता जी में कर्म फल का त्याग बताया गया है और बताया है तो उसकी वास्तविक विधि क्या है? देखिए, कर्म फल का त्याग नहीं किया जाता, कर्म फल का समर्पण किया जाता है। आप जो कुछ भी करें, खाना पीना, उठना सोना, काम धंधा, व्यापार, नौकरी, पढ़ाई लिखाई, कुछ भी, सब कुछ ऐसे मान के करें कि ये सब मैं मेरे गोविंद की प्रसन्नता के लिए, यानी मेरे इष्ट की खुशी के लिए, उनके लिए कर रहा हूं। यहां तक कि साधन भजन में भी अपना कोई हेतु ना रखें, अपना कोई कारण ना रखें, मात्र अपने इष्ट को समर्पण की भावना रहे। इस तरीके से हर कर्म, हर क्रिया अपने आप में एक साधना यानी एक योग में परिवर्तित हो जाएगी और आप बंधन मुक्त अवस्था का अनुभव जीते जी करेंगे। और ये अवस्था का अनुभव करते हुए अपने नियत संसारिक कर्तव्यों का पालन, उनका निर्वाह भी कर सकेंगे। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, मयि सर्वाणि कर्माणि संन्यस्य अध्यात्म चेतसा, विवेक बुद्धि से। इसका अर्थ है कि विवेक बुद्धि से तू संपूर्ण कर्तव्य कर्मों को मेरे अर्पण कर दे। और यत करोषि यत स्नासि यत जुहोसि ददासि यत यत पश्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व मदर्पणम। कि हे कुंती पुत्र, तू जो कुछ करता है, जो कुछ भोजन करता है, जो कुछ यज्ञ करता है और जो कुछ दान देता है और जो कुछ तप करता है, वो सब मेरे अर्पण कर दे। जब ये भाव रहेगा तो फिर आपको कर्म फल का त्याग नहीं करना है, वो कर्म फल का समर्पण होगा, जिससे आपका इस लोक में भी कल्याण होगा और परलोक में भी उच्च गति प्राप्त होगी। तो ये थी आज की ज्ञान चर्चा का सार। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता को, अड़चनों को पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आप लोग आज सुबह नौ बज के तीस मिनट से ग्यारह बज के पंद्रह मिनट के बीच चंदन का इत्र और केसर मिले हुए जल से भगवान शिव जी का अभिषेक करें। वहीं मंदिर में बैठें, कम से कम ग्यारह माला नमः शिवाय।
नमः शिवाय की जप करें। साथ ही आज आप पांच वृक्ष केला, अशोक, आम, आंवला और पीपल किसी मंदिर या पार्क में दोपहर एक बज के पैंतालीस मिनट से दो बज के पैंतालीस मिनट के बीच लगा दें तो आने वाला वर्ष बहुत ही सुंदर बीतेगा, बहुत अनुकूल रहेगा, ईश्वरीय कृपा हमेशा बनी रहेगी। ऐसे दर्शकों, बहुत से लोगों को एक डर सा बना रहता है, हमेशा एक घबराहट बनी रहती है। ये डर, ये बेवजह की घबराहट आगे जाके एंजाइटी, डिप्रेशन, अवसाद, नींद न आना जैसे मानसिक रोगों में परिवर्तित हो जाती है। इस प्रकार की स्थिति हमेशा जन्म पत्रिका में चंद्र ग्रह के पीड़ित होने पर और मंगल सूर्य आदि के निर्बल होने पर बनती है। चंद्रमा मन का कारक है तो मन निर्बल, और मंगल सूर्य से सत्व और साहस आता है तो वो निर्बल। ऐसी स्थिति में आपको चाहिए कि आप नित्य शक्ति उपासना करें, यानी किसी योग्य गुरु से आप दीक्षा प्राप्त करें और किसी भी देवी शक्ति स्वरूप की साधना निश्चित रूप से आप रोजाना करें। इसके साथ साथ एक विशेष मंत्र का अगर आप जाप नित्य करने लगते हैं तो इन समस्याओं से, इन मानसिक पीड़ाओं से, अकारण लगने वाले भय से आप मुक्त होते जाएंगे। और किसी भी प्रकार के साथ साथ एक इसका बेनिफिट ये भी है कि किसी प्रकार के टोने टोटके, दृष्टि दोष, नेगेटिविटी आप पर असर बिल्कुल नहीं करेगी। करना सिर्फ ये है आपको कि पहले दिन दो पानी वाले नारियल लेकर शिव मंदिर जाएं, एक शिव जी को भेंट कर दें और एक भगवती के चरणों में इस नारियल को अर्पित कर दें और उनसे इस मंत्र जाप की अनुमति और रक्षा का अमोघ आशीर्वाद मांगें। और नित्य एक माला आप इस विशिष्ट मंत्र की करते रहें और इसका जो बहुत ही सुंदर प्रभाव होगा, जो इसका विराट प्रभाव होगा, उसका अनुभव आप स्वयं करें। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। शूलेन पाहि नो देवी पाहि खड्गेन चांबिके घंटा स्वनेन न पाहि चाप्य जान्हि स्वनेन च। मंत्र फिर से समझिए। शूलेन पाहि नो देवी पाहि खड्गेन चांबिके घंटा स्वनेन न पाहि चाप्य जान्हि स्वनेन च। आप कीजिए, इसका प्रभाव अनुभव कीजिए, अपने जीवन में परिवर्तन देखिए। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों को लगता है कि आसपास के लोग उनको बहुत कम वैल्यू देते हैं या अपेक्षित सम्मान उनको कभी नहीं मिलता, या वो लोग जो चाहते हैं कि जिससे भी वो मिले तो सामने वाला उनकी तरफ आकर्षित रहे, प्रभावित रहे, तो दो छोटे-छोटे काम आपको शुरू कर देने चाहिए जिससे आपकी जो इच्छा है, ये मनोकामना है, ये पूरी हो सके। एक तो आप अपने कमरे में, पूजा घर में एक ए फोर साइज का कागज को दीवार पर चिपकाएं जिस पर लाल स्याही से क्लीम लिखा हो। क्लीम बीज यानी आधा के ले, ले पे ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा और उस पे बिंदु, यानी क्लीम लिखा हो। ये इतनी ऊंचाई पर आपको चिपकाना है कि जब आप बैठकर देखें तो ये आपके आंखों के सामने रहे। अब नित्य 10-15 मिनट इस पर एक टक देखने का अभ्यास करें और इस दौरान मनी मन क्लीम का जाप भी करता रहें।
इसके साथ साथ नित्य तीन माला आपको भगवान श्री कृष्ण के सामने इस विशिष्ट मंत्र की शुरू करनी है। भगवान को मिश्री का भोग लगाएं, देसी घी का दीपक जलता रहे और जो मंत्र जाप करना है वो ध्यान से समझिएगा। मंत्र है कृष्ण कृष्ण महायोगी भक्तानाम अभयंकर गोविंद परमानंद सर्वम में वशम आनय। मंत्र फिर से समझते हैं, कृष्ण कृष्ण महायोगी भक्तानाम अभयंकर गोविंद परमानंद सर्वम में वशम आनय। इस प्रकार से आप तीन माला का जाप कीजिए। कुछ ही हफ्तों के अभ्यास से, साधना से आप देखेंगे कि आप में एक आत्मविश्वास, एक ऑरा डेवलप हो रही है और आपके आसपास लोग स्वतः ही आपकी ओर आकर्षित, प्रभावित होने लगे हैं। आपको उतना सम्मान, उतनी इज्जत मिलने लग गई जो आपकी अपेक्षा थी। जितने दिन जितना जाप आप करते रहेंगे उतनी शक्ति, उतनी ऊर्जा आप में घनीभूत होती रहेगी। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं, आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक विकास यादव जी की। 23 नवंबर 1999 का इनका जन्म है। तीन बज के सोलह मिनट दोपहर पाली में इनका जन्म हुआ है। सरकारी नौकरी के योग हैं क्या, किस क्षेत्र में नौकरी लगेगी? देखिए विकास जी, आपके मीन लग्न है, वृष राशि की जन्म पत्रिका है, उच्च का पंचमेश और पंचम में स्थित राहु की वजह से आप बहुत ही तेज याददाश्त वाले कुशाग्र बुद्धि व्यक्ति हैं और एकादश भाव में उच्च राशि का मंगल है जिस पर शनि की सीधी दृष्टि है, तो आपको पुलिस में या डिफेंस सर्विसेज में उच्च पद मिलेगा। इसमें कोई भी संदेह नहीं कि यदि आप मन लगाकर मेहनत से, ईमानदारी से प्रयास करें तो आप पुलिस में उच्च पद प्राप्त कर सकते हैं। अगले वर्ष अगस्त 2024 से जुलाई 2025 के बीच में आपकी नौकरी अवश्य लग जाएगी। आपको नित्य सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए ताकि आपके इस मार्ग में, आपके इस लक्ष्य प्राप्ति में कोई रुकावट ना आए। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इस अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और आपकी मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही एक निवेदन कि श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में करें और ये जो प्रकृति है आपके सामने भगवती है, इनकी सेवा अवश्य करें। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में। और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और इसके लिए हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग होगी आपके लिए, यदि आपको अपना मूलांक नहीं पता है तो उदाहरण देकर आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है बारह यानी कि एक और दो, जब इनको हम जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर तीन, तो तीन होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है तीन अगस्त दो हज़ार तेईस और आज की तारीख जो है उनके स्वामी हैं जो है वो है गुरु। और आप तो जानते ही हैं कि गुरु की महत्वता हमारी सनातन पद्धति में कितनी अधिक बताई गई है। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए आइए हम शुरुआत करते हैं आज के कार्यक्रम की और जानते हैं माँ भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं मूलांक एक के लिए तीन अगस्त दो हज़ार तेईस को। और हमें गाइड किया जा रहा है सेक्रेड स्पेस का कार्ड है, आपका जो लकी नंबर है, आपका लकी नंबर है नंबर सात और लकी जो रंग है वो है पर्पल कलर। आपको कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है वो कोशिश करना है कि आप अपनी वाणी पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें, सावधानी रखें, आपका बोलना किसी को दुख ना पहुंचाए, इस बात का विशेष आपको आज ध्यान रखना है। आज के दिन आपकी जो बुद्धि है वो धार्मिक रहने वाली है और कहीं ना कहीं धर्म कर्म में आज आपकी आस्था बढ़ेगी। ऐसे किसी कार्यक्रम में आपको पार्टिसिपेट करना पड़ सकता है जहां पर किसी प्रकार का धार्मिक आयोजन हो, तो आपकी धार्मिक यात्रा भी आज के दिन हो सकती है। तो कुल मिला के जो आज का दिन है वो पूरी तरह से आपका परमात्मा को समर्पित होकर गुजरेगा। कुछ कहीं ना कहीं आप अपनी बात जो है आप अपने अंतःकरण से अपने इष्ट देव तक पहुंचाने के लिए आज आप प्रयासरत रहेंगे। तो आपको परमात्मा आज क्या कह रहे हैं, जितना हो सके उतना अपने आप को शांत रखने का प्रयास करें। आज के दिन आपको कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, आज के दिन आपको कोई नए कार्य में हाथ नहीं डालना, बल्कि कहीं ना कहीं जो आपकी चीजें ऑलरेडी जो प्रोसेस में चल रही हैं उन्हीं को बेहतर बनाने के लिए आज आप प्रयास करेंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमारी माँ भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं तीन अगस्त दो हज़ार तेईस के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है लीप ऑफ फेथ का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपकी जो सक्सेस की चाबी है वो है आपका विश्वास। आपका वो विश्वास जो खुद के प्रति भी है और वो विश्वास जो परमात्मा के प्रति भी है। तो कहीं ना कहीं आज के दिन आपको कुछ रिस्क टेकिंग टास्क मिल सकते हैं। हो सकता है कि किसी विषय की आपको पहले जानकारी ना हो और आपको वो कार्य सौंप दिया जाए कि आपको पूर्ण करना है। हो सकता है कि आपको आगे बढ़ने के लिए अचानक से कोई इन्वेस्टमेंट का आपके सामने कोई ऐसा कार्य आ जाए कि आप इसके अंदर इन्वेस्ट करें।
कोई भी ऐसी चीज़ आज आपके समक्ष आ सकती है, कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी हो सकती है, कोई ऐसा व्यक्ति हो सकता है, कोई ऐसी परिस्थिति हो सकती है जिस पर कहीं ना कहीं जब आप भरोसा करेंगे तो सफलता अवश्य ही मिलेगी। नो डाउट माइंड में कहीं ना कहीं एक डाउट आ सकता है, लेकिन खुद पर भरोसा रखें, परमात्मा पर भरोसा रखें, आपके जो अनुभव हैं जीवन के उन पर भरोसा रखें और आप आगे बढ़ जाएं, सफलता बिल्कुल मिलेगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा, हमारी माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं। तीन अगस्त 2023 के लिए आज की तारीख जो है वो भी है नंबर तीन और मूलांक तीन की हम बात कर रहे हैं। आपको कहा जा रहा है माँ ग्रीन तारा का कार्ड है। माँ तारा की कृपा आज आपके ऊपर बनी हुई है। जब माँ तारा की कृपा होती है तो कहीं ना कहीं माँ तारा अपने बच्चे को, अपने भक्त को बिल्कुल एक बच्चे शिशु के समान समझती हैं। तो आज जो भी आपका कार्य है, जो भी कोई आप काम कर रहे हैं, जो आपका प्रोजेक्ट है, मान लीजिए अगर मैं बात करूँ आपकी पर्सनल लाइफ की, आपके प्रोफेशनल लाइफ की, तो आज आपको सहायता मिलेगी। आज माँ भगवती की कृपा से, माँ तारा की कृपा से आपको ऑटोमेटिकली कोई ना कोई हेल्प मिलेगी कि जो आपकी चीज़ों को, आपके सपनों को साकार करने में आपकी भूमिका निभाएंगे। अब वो आपके मित्र हो सकते हैं, आपके माता-पिता हो सकते हैं, या वो व्यक्ति जो आपके वेल विशर हो। तो कुल मिला के आज के दिन आपको फुल सपोर्ट मिलने वाला है और ये सपोर्ट माँ की कृपा से मिल रहा है। तो माँ तारा को प्रणाम अवश्य करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज तीन अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है बॉडीज ऑफ वाटर का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन बहुत ज़रूरी है कि आप थोड़ा सा हायर एनर्जी में रहें और पिछले कुछ समय से जो भी आपने टेंशन ली, स्ट्रेस लिया, कहीं ना कहीं उसकी वजह से आपकी बॉडी में थोड़े टॉक्सिन्स इकट्ठे हो गए, आपके ऑरा जो है वो थोड़ा सा आपका नेगेटिव हो गया है। तो आपको क्या करना है, अपने ऑरा को क्लीन करना है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको पानी पीना है आज और पानी का उपयोग करना है अपने आभामंडल को शुद्ध करने के लिए, क्योंकि आज आप इमोशनली भी बहुत ज़्यादा जो है वीक महसूस करेंगे। इमोशनली बैलेंस होना आज आपके लिए बहुत ज़रूरी है और उसके लिए आप जितना हो सके लिक्विड इंटेक करें। और आपको ये भी कहा जा रहा है कि अगर आप सॉल्ट वाटर बाथ लें तो आपके लिए आज बहुत अच्छा रहने वाला है। अगर आप सॉल्ट वाटर बाथ नहीं ले पाते हैं तो पानी जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो है तत्व है हमारी प्रकृति का, जो कहीं ना कहीं केवल हमारी प्यास बुझाने का कार्य नहीं करता, बल्कि बहुत सारे मिरेकुलस जो है काम वाटर करता है। तो वाटर टेक्निक मैंने आपको पहले भी कई एपिसोड्स में हमारे बताई हुई हैं, तो उन टेक्निक का आप उपयोग करें और आज अपने ऑरा को अवश्य ही क्लीन करें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं। आज 3 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है एक्सपेक्ट मिरेकल, मदर मैरी का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज संतान पक्ष से एक शुभ समाचार की आपको प्राप्ति होगी। कुल मिला के आज आप बहुत प्रसन्न चित्त अनुभव करेंगे। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि आज कोई चमत्कारिक घटना आपके जीवन में घटित हो सकती है। ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी आपके समक्ष आ सकती है जो आपने सोचा होगा कि अरे अब मुझे क्या मिलने वाली है, कहीं ना कहीं जिसकी आपने उम्मीद छोड़ दी थी, आज ऐसा कोई कार्य आपके साथ होने वाला है। हो सकता है कि कोई व्यक्ति आपको सरप्राइज दे, आपके लवर्स आपको सरप्राइज दें, आपके फ्रेंड्स आपको सरप्राइज दें, या ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी आपके जॉब में, आपकी पढ़ाई में, आपकी लाइफ में कुछ ऐसा आज क्रिएटिव और सरप्राइजिंग होने वाला है जो कहीं ना कहीं आज आपको बहुत ही खुश करेगा और आपकी आगे आने वाली जो आपका करियर है, आपकी जो लव लाइफ है, उसमें आपको ग्रोथ देगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं। आज 3 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक 6 के लिए हमसे कहा जा रहा है, गार्डन का कार्ड है, कहीं ना कहीं आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको अपनी सारी इनसिक्योरिटीज से अपने आप को मुक्त करना होगा। जो एक कहीं ना कहीं आपको एक इनसिक्योर आपका जो बिहेवियर है, आपका जो आप डाउटफुल आपका जो बिहेवियर हो रहा है, थोड़ा आप एंगर फील जो कर पा रहे हो, आपको डिवाइन क्या कह रहे हैं, आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, परमात्मा की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ आपकी जो इनसिक्योरिटी है, रिस्क ना लेना, अपनी चीज़ों को आगे बढ़ाने के से पहले पचास बार सोचना, कहीं ना कहीं एक्शन ओरिएंटेड नहीं बनना ही आपकी आज सबसे बड़ी कमी है। तो आपको डिवाइन क्या कह रहा है, आप पूरी तरह से सुरक्षित हैं, आपकी पूरी फैमिली, आपका पूरा काम हर तरीके से सुरक्षित है, बस आप आगे बढ़ जाइए। बहुत हो गई प्लानिंग्स, अब आज का दिन काम करने का है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं 3 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमको कहा जा रहा है, इनर गॉडेसेस का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको खुद के ऊपर फोकस करना है। आज के दिन आपको लव कंपैशन में रहना है। आज का जो दिन है वो आपकी ऊर्जाओं को पॉजिटिव लव और कंपैशन में रखने वाला है। कहीं ना कहीं अगर आप एक मेल हो या फीमेल हो, इट डजेंट मैटर, आपको अपनी फेमिनाइन एनर्जी, जो मदर एनर्जी है, जो कि केयर की ऊर्जा होती है, लव की ऊर्जा होती है, कंपैशन की ऊर्जा होती है, करुणा, प्रेम, दया, ऐसे भाव अपने भीतर रखने हैं। अगर आप ऑफिस में बॉस हैं तो आपको लोगों के साथ, एम्प्लॉयज़ के साथ बहुत ही प्यार से आज आपको जो है बने रहना है। किसी प्रकार का क्रोध और अहंकार की भावना से आज आपको बचना बहुत ज़रूरी है, अपनी पर्सनल लाइफ में भी, अपनी प्रोफेशनल लाइफ में भी, क्योंकि आज परमात्मा आपको मौका दे रहे हैं एक एग्जाम्पल सेट करने का। आपका जो बर्ताव है, आपका जो, जो भी आप बोलेंगे आज, जो भी आपका करेंगे, जो आपका गेस्चर होगा ना, वो लोगों को आपकी तरफ आज आकर्षित करने वाला है। तो वो जितना ज़्यादा अगर फेमिनाइन एनर्जी वाला होगा, यानी कि लव और कंपैशन वाला होगा, उतनी ही ज़्यादा आपके जो है फैन फॉलोइंग बढ़ने वाली है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं तीन अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है डिवाइन पैशन, आपको कहा जा रहा है आपकी आज की ऊर्जाएं बहुत अच्छी हैं, बहुत बेहतरीन एनर्जी है। काफी दिनों बाद आपका इतना अच्छा कार्ड आया है जहां पर आपकी ऊर्जाएं बहुत अच्छी हैं। जो भी कुछ आप प्राप्त करना चाहते हैं अवश्य ही प्राप्त आप कर पाएंगे, बशर्ते कि आपकी ट्रू डिजायर क्या है, आप वास्तविकता में क्या प्राप्त करना चाहते हैं, क्या आप एक सकारात्मक भाव में हैं या फिर किसी भी प्रकार के नकारात्मक भाव में। तो जो भी आपका मैनिफेस्टेशन होगा, अगर नेगेटिव भी बहुत ज़्यादा सोच रहे होंगे तो वो भी घटित हो जाएगा। तो आज आपको क्लियर कहा जा रहा है एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, आपकी अपनी धारणा, आपकी अपनी सोच, क्योंकि जो हम सोचते हैं ऊर्जा वहीं गति करना आरंभ कर देती है, तो वही आज आपके जीवन में आगे आज घटित हो रहा है। आपकी मैनिफेस्टेशन जो है आज वो कंप्लीट हो रही है। जो भी कुछ आपने सोचा था अपने करियर को लेकर, अपने लक्ष्य को लेकर, अपनी लाइफ को लेकर, आप उसमें बहुत आज आगे बढ़ जाएंगे। बहुत अच्छी ग्रोथ की आज की ऊर्जा है, बशर्ते सकारात्मक हो, जन कल्याण के लिए हो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज तीन अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमें कहा जा रहा है गार्डियन का कार्ड, फिर से जो आज कार्ड है वो रिपीट हुआ है। आपको कहा जा रहा है कि आपको आज के दिन अपनी सारी भीतर की इनसिक्योरिटीज से अपने आप को मुक्त करना होगा। आज आपकी जो फायर एनर्जी है वो इतनी अच्छी ऊर्जा है कि बहुत सारे लोगों को आज आप जो है वो खुद सपोर्ट करने वाले हैं। ऐसे में अगर आप खुद डगमगाएंगे भीतर से तो किस प्रकार से आप किसी की सहायता कर पाएंगे। तो आज आपको माँ भगवती कह रही हैं कि आपको किसी प्रकार से डरने की जरूरत नहीं है, बल्कि आज आपको स्टेप लेना होगा, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ हो, प्रोफेशनल लाइफ हो, एक महत्वपूर्ण डिसीजन आज आपको लेना होगा और वो डिसीजन लेने के लिए आपको किसी प्रकार के भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कोई नया कार्य आरंभ करना चाहते हैं, किसी नई जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो बहुत अच्छा दिन है आज का, उसका सदुपयोग करें। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। आप लोग हमारे कार्यक्रम को इतना प्यार और सम्मान देते हैं, हमारी पूरी टीम आपका शुक्रिया अदा करती है। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।